हेलो दोस्तों, मैं सुबोध कुमार ठाकुर, मेरा प्रणाम स्वीकार करें। आज जो मैं ये वीडियो लेके आया हूँ, ये केस सपोर्ट सीरीज के तहत ये वीडियो लेके आया हूँ। यहाँ पर हम बात करेंगे एक बहुत से बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम की, जो कि अक्सर डेल के लैपटॉप में मिलती है। वो प्रॉब्लम मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहूँगा। आप ये देखिए, मैंने वीडियो प्ले किया है तो यहाँ पर आपको एक प्रॉब्लम नज़र आ रही है। इस तरह की प्रॉब्लम बहुत आती है, कॉमन फॉल्ट्स है डेल के लैपटॉप का। देख सकते हैं आप, इस तरह का प्रॉब्लम आता है। मतलब प्रॉब्लम क्या है कि जैसे आप लैपटॉप को ऑन करेंगे तो जो इसका स्क्रीन है उसमें आपको देखते हैं कलर आपको चेंज होने लगता है खुद ब खुद। ये कभी वाइट, कभी रेड, कभी ग्रीन कलर में जाने लगता है। तो जब इस तरह की प्रॉब्लम आती है तो इसका क्या Solution है, तो मैं आपको जस्ट एक शॉर्टकट देना चाहता हूँ Solution का। आप इसको ट्राई करके देख सकते हैं। ये बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। बहुत बार ये प्रॉब्लम आपको कीबोर्ड की वजह से भी आती है, लेकिन अगर आपको कीबोर्ड को बदलना पड़ जाए तो फिर तो कॉस्टली हो जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको जो इसका Solution बता रहा हूँ, इसमें आपको कीबोर्ड बदलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हर बार ये प्रॉब्लम कीबोर्ड की वजह से आए। तो इस प्रॉब्लम के केस में आप करेंगे क्या, वो चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, और ये प्रॉब्लम किस वजह से आती है उसको भी मैं आपको बताता हूँ। तो मैं आपको यहाँ पर डायरेक्ट एक Solution देना चाहता हूँ। Solution को समझने के लिए आपके आपको स्कीमेटिक का नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि स्कीमेटिक्स में ही आप उस पाथ को ट्रेस करोगे। ट्रेस करके अपने मदरबोर्ड पे आप खोज करके फिर उस पर जो Solution लेना है वो Solution लेंगे। तो फिलहाल मैं आपको यहाँ पर प्रॉब्लम दिखा चुका हूँ और अब मैं आपको इसका Solution के लिए स्कीमेटिक्स के पॉइंट्स बताता हूँ। तो मैंने शायद यहाँ पर स्कीमेटिक्स ओपन कर रखे हैं क्या? हाँ, यहाँ पर कुछ स्कीमेटिक्स ओपन कर रखे हैं। अब आप देख सकते हैं जो प्रॉब्लम्स का जो रीजन है उसके लिए आपको जाना कहाँ होता है। तो आप कोई भी एक स्कीमेटिक को ओपन कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पर मेरे पास ऑलरेडी एक स्कीमेटिक ओपन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास ऑलरेडी, आप देखिए यहाँ पर मेरे पास एक स्कीमेटिक ओपन है। ये है आपका डेल का, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम आती है मैंने आपको बताया डेल के लैपटॉप में ही आती है। तो हमने यहाँ पर डेल का एक स्कीमेटिक्स ओपन किया है। ये आप देख सकते हैं इंटेल हैसवेल मीन्स फोर जनरेशन का स्कीमेटिक है डेल का पैंतीस सैंतीस का। इसमें आपको जाना कहाँ है, एलवीडीएस कनेक्शन पे। एलवीडीएस कनेक्शन आप जैसे कि देख पा रहे हैं पेज नंबर 41 पे बता रहा हूँ। मैं यहाँ से पेज नंबर 41 पे गए, 41 पे गए तो खैर ये स्कीमेटिक्स रॉन्ग भी बताते हैं। पेज नंबर 41 पे तो एलवीडीएस कनेक्टर नहीं है, लेकिन आप थोड़ा सा ऊपर जाके देखें आपको एलवीडीएस कनेक्टर मिल जाएगा। ये मैं यहाँ पर आया, ये हमारे पास LVDS कनेक्टर आ गया। तो ये प्रॉब्लम का जो आना है वो यहीं से आना है। तो यहाँ पर आपको LVDS कनेक्टर में क्या देखना है, LCD test ऑप्शन। जो LCD test ऑप्शन देख रहे हैं ओनली आपको डेल के बोर्ड में ही मिलेगा और किसी में नहीं मिलेगा। और ये प्रॉब्लम भी मोस्टली डेल के बोर्ड में ही आती है, जो हम कहते हैं कि ऑटोमेटिक कलर आने लगते हैं, ऑटो ऑटो कलर की प्रॉब्लम है ये। तो ये LCD test ऑप्शन देख पा रहे हैं आप, ये LCD test सिग्नल्स यहाँ पर आते हैं। ये कब सिग्नल्स आते हैं, जब आप डायग्नोस के लिए जाते हैं। डेल में ऑप्शन होता है कि आप स्क्रीन को डायग्नोस करने के लिए जा सकते हैं स्टार्टिंग में ही। तो जैसा कि हम कमांड देते हैं तो LCD test का सिग्नल जब आता है तो हमारा स्क्रीन क्या होता है, वो टेस्ट मोड में चला जाता है। तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम क्या थी, ये प्रॉब्लम जो हमने यहाँ पर देखा अभी कभी, ये प्रॉब्लम यही था कि जैसे आपने लैपटॉप को ऑन किया तो स्क्रीन आपको टेस्ट मोड में चले गई, है ना, जबकि हमने कोई कमांड दिया नहीं। यूजर कमांड देता है स्क्रीन को चेक करने के लिए, तब इस तरह का कलरिंग होता है तो समझ में आता है। बट ये प्रॉब्लम ये है कि यूजर ने कमांड दिया नहीं और ये ऑटोमेटिक टेस्ट मोड में चला गया। अब ऑटोमेटिक टेस्ट मोड में क्यों चला गया उतना डेप्थ में हमें जाने की ज़रूरत नहीं है। हमने बस यहाँ पर एक शॉर्टकट Solution चाहिए कि आप डायरेक्ट क्या Solution लोगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने के लिए जा रहा हूँ। तो आपको लेना क्या है, तो स्केमेटिक्स में आपने देखा, ये स्केमेटिक्स में दिखाता हूँ मैं, ये LCD test ऑप्शन ये आता है आपको LVDS कनेक्टर पे। आपको क्या करना है, देखिए ये LCD test को मैं यहाँ पर कॉपी करता हूँ। कॉपी करके मैं ये देखता हूँ कहाँ तक जा करके मैं इसको, ये मैंने पेस्ट किया, पेस्ट करके मैं देखता हूँ यहाँ पे मैं, आप देख सकते हैं डायरेक्ट हमारा कहाँ से आ रहा है, 72 नंबर पिन। ये 72 नंबर पिन क्या हमारा आईओ चिप है। आप देख सकते हैं हमारा आईओ चिप है ये KB9012। तो हमने देखा कि आईओ चिप से सिग्नल जनरेट होगा और डायरेक्ट आपको LVDS कनेक्टर पे जाएगा। तो आपको करना क्या है, ट्रैक को डिस्कनेक्ट करना है। आप ट्रैक को कैसे डिस्कनेक्ट करना है वो आप खुद ही देख सकते हैं। यहाँ पर बीच में कोई कंपोनेंट नहीं है, खास करके इस बोर्ड में तो कोई कंपोनेंट नहीं है। तो आपको ट्रैक को डिस्कनेक्ट करना है। आप चाहे यहाँ पर 72 नंबर पिन को उठाएं, चाहे वहाँ पर LCD LVDS कनेक्टर के पास ट्रैक को डिस्कनेक्ट करें। डिस्कनेक्ट करते आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पर यहाँ पर तो ये Solution हो गया। अगर मैं एक दूसरे स्केमेटिक्स में जाऊँ, जैसे यहाँ पर मेरे पास एक और स्केमेटिक है, ये आप देख सकते हैं, ये हमारा डेल का ये है 15341, ये सेवन जनरेशन। ये जो मैंने आपको बताया था इससे पहले डेल का 3537, ये आपका फोर जनरेशन था, ये आपका सेवन जनरेशन है। इसमें भी आप सेम वही पैटर्न यूज करिए। आपको जाना कहाँ है, तो सेवन जनरेशन में LVDS का कॉन्सेप्ट नहीं होता बल्कि EDP का कॉन्सेप्ट हो जाता है। तो आपको आना है EDP में। EDP पैनल यहाँ पर मिलेगा 55 नंबर पेज पे। 55 नंबर पेज पे जाइए आप और यहाँ पर देखिए आपको ये EDP पैनल आ गया है ना। और यहाँ पर आप देखिए वही ऑप्शन को, LCD test का ऑप्शन को आप सर्च करिए कहाँ पे मिल रहा है आपको।
यहाँ आपको LCD test ऑप्शन ये देखिए पिन नंबर टेन पे आपको दिख रहा है LCD test सी, है ना। हमने इसको यहाँ पे कॉपी किया, कॉपी करके सर्च कर रहे हैं इसको। आप इस तरह यहाँ पर देखिए E D P H P D connection, ये तो नहीं, ये नहीं, मेरे को क्या लेना था, LCD test ऑप्शन लेना था। एक सेकेंड, LCD test ऑप्शन पे मैं जा रहा हूँ फिर से, ये मेरे को लेना था LCD test. इसको मैंने यहीं पर, यहीं पर आप कर सकते हैं कॉपी करके, कंट्रोल एफ करके मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ। सर्च करके मैंने यहाँ पर पेस्ट किया और जब मैं इसको सर्च कर रहा हूँ तो आप देखिए LCD test ऑप्शन ये कहाँ पर आ रहा है, ये आर एन पे आ रहा है, R N five five zero three. तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि इस आर एन के इस साइड आपको ये मेरा ई डी पी पैनल से कनेक्टेड होगा, जो हमारा जो कनेक्टर है उससे कनेक्ट होगा और केबल के थ्रू स्क्रीन पे चला जाएगा ये लाइन। और इस साइड ये किससे कनेक्ट है, पेज नंबर 24। 24 का मतलब है पेज नंबर 24। और पेज नंबर 24 में क्या होता है, हमारा ये विस्ट्रॉन का बोर्ड है, विस्ट्रॉन के बोर्ड में क्या होता है उसका स्कीमेटिक जब आप देखेंगे तो 24 का मतलब हो गया यहाँ पर पेज नंबर 24 पे आयो चिप है, तो यहाँ पर आयो चिप से कनेक्ट है। तो अगर यहाँ पर मुझे पाथ को डिस्कनेक्ट करना है तो मैं कहीं ना कहीं ये R N five five zero three पे काम करूँगा ताकि ये पाथ मेरा डिस्कनेक्ट हो जाए। बेशक आप इस आर एन को हटा के यहाँ पे रजिस्टर लगा लो, पिन नंबर टू सेवन के बीच में, पिन नंबर थ्री और सिक्स के बीच में, पिन नंबर फोर और फाइव के बीच में, बस पिन नंबर वन और एट के बीच में आपको रजिस्टर नहीं लगाना चाहिए। तो इस तरह ये प्रॉब्लम आपके सॉल्व हो जाएगी। फिर हम एक और स्कीमेटिक्स में आते हैं। मेरे पास एक और स्कीमेटिक यहाँ पे पड़ा हुआ है, ये है आपका डेल का। ये डेल में कौन सा है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर L A J zero eight one P, ये आपका टेंथ और इलेवन जनरेशन में आता है। जैसे कि हम देख रहे हैं यहाँ पर आइस लेक, आइस लेक का मतलब ये इलेवन जनरेशन है, है ना। अगर ये टाइगर लेक होता तो टेन जनरेशन होता। तो यहाँ पर भी हम ई डी पी पे जाएंगे, ई डी पी कनेक्टर ये रहा पेज नंबर थर्टी एट पे, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। यहाँ पर भी ऑप्शन कहाँ आ रहा है, LCD test सी कहाँ आ रहा है, पिन नंबर टेन पे। तो इसको भी हमने यहाँ पर ये सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करके मैंने इसको कॉपी किया और कॉपी करके जब मैं इसको सर्च करता हूँ तो यह कहाँ पर आ रहा है देख सकते हैं आप, फिर से एक हंड्रेड ओम का रजिस्टर है। यहाँ पर इस हंड्रेड ओम के रजिस्टर को हटा दीजिए आप। इस हंड्रेड ओम के रजिस्टर को हटाते ही आपका क्या होगा, जो ये प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो ये आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि जब अगर इस तरह की कोई प्रॉब्लम आती है, जो आपका जो LCD स्क्रीन होता है टेस्ट मोड में चला जाता है, खास करके डेल में जब आता है तो उसका क्या Solution है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि LCD test का ऑप्शन कहाँ आ रहा है। ऐसा ज़रूरी नहीं कि जो एल के जो ये पिन्स हैं आपको वन से लेकर फोर्टी तक दिखा रहे हैं, हर बार LCD test का ऑप्शन यहीं पर आए, है ना। कई बार हो जाता है LCD test का ऑप्शन जो होता है आपको, जो इसकी सप्लाई होती है LCD VDD LCD, इसके पाथ में भी आता है। तो उस हिसाब से आप स्कीमेटिक्स को देख के समझ के उसका Solution दे सकते हो, क्या करना है कैसे करना है, उस चीज़ का मैंने आपको यहाँ पर इशारा दिया, हिंट्स दे दिया है, है ना। तो इस बिहाफ पे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो आप इसका देख सकते हैं, मैं आपको एक प्रूफ भी दिखाता हूँ। रिसेंटली मैंने एक केस सपोर्ट दिया था किसी को, आप देख सकते हैं यहाँ पर यही प्रॉब्लम थी, ऑटोमेटिक कलर आ रहा था। तो यहाँ पर जो मैंने केस सपोर्ट दिया था तो आप इसको पढ़ सकते हैं, केस सपोर्ट में क्या दे रखा है आपको। डेल का मदरबोर्ड है ना, बोर्ड में एलबीडीएस कनेक्टर पे देखिए कहीं ना कहीं LCD test ऑप्शन आ रहा होगा, उस ट्रैक को कट कर दीजिए, है ना। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसा मैंने बताया तो उस हिसाब से केस डन है ना, केस आपका डन हो गया, केस डन हो गया तो मतलब जो मैंने बताया वो सही सही गया, है ना। तो आपको भी हमेशा जब भी इस तरह की प्रॉब्लम आती है, ऑटोमेटिक कलर की प्रॉब्लम आती है, आपका स्क्रीन टेस्ट मोड में चला जाता है, तो आपको इसी तरह के Solution लेना है। इसी तरह LCD test ऑप्शन को सर्च करना है। यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है कि आपके पास स्कीमेटिक होना ज़रूरी है, क्योंकि अगर स्कीमेटिक नहीं है तो फिर कहीं ना कहीं हो सकता है इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व ना कर पाओ, है ना। कहीं ना कहीं आपको स्कीमेटिक का हेल्प लेना पड़ेगा, या तो एग्जैक्ट स्कीमेटिक हो या फिर कोई कॉम्पेटेबल स्कीमेटिक्स, स्कीमेटिक्स का हेल्प लेना पड़ेगा, है ना। और उस पर आपको वही LCD test, आपका कीवर्ड क्या है, LCD test, LCD test तो आप सर्च करना है और सर्च करके उसके पाथ को आपको डिस्कनेक्ट करना है। जो LCD test का सिग्नल्स होता है वो आईओ चिप से आता है। जब भी यूजर कमांड देते हैं कीबोर्ड के जरिए तो हम कमांड देते हैं आईओ चिप को और आईओ चिप उस कमांड को आगे पास करता है आपके स्क्रीन को, है ना। तो कई बार ये प्रॉब्लम कीबोर्ड की वजह से भी आती है और कई बार ये प्रॉब्लम नेचुरली आईओ चिप की वजह से भी आ सकती है। तो मैंने यहाँ पर आईओ चिप हटाने नहीं बोला, मैंने आपको कीबोर्ड हटाने नहीं बोला, मैंने आपको सिंपल एक ट्रिक बताया कि बिना किसी इन्वेस्टमेंट के आप इस तरह की प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।